सहली मगर लग के वेश दित्ती पंचाबी कुडी जे कर तुसे भी सोच रहे हो विदेश रांदे लई ता हो जाओ साब दान किते ना हो जाना ठकी दा शिकार खबर नू कर दो वाद तो वजियर ता जो हर्किसे नू हो सके जानकारी तो स्वेकरोद टीवी एनरे मेहा गर्मा अकसरी केहा चानदा है कि गरीपी तो चंगी जेल होंदी है कि जेल देविच पामे असी बंद के रहे है पर सानु यह ता पता होंदा है कि तिन्नो टैम रोटी मिलनी है पर गरीपी देविच एक वेले रोटी मिले तेन दिन तक रोटी मिले चार दिन तक रोटी मिले कुछ नहीं पता होंदा ऐसे दे लई लोक जो है गरीपी तो चुटकारा पांदे लई की कुछ नहीं करते कदे अपने आपनों बेच दिन्दे है या फिर कम करन दे लई विदेशा दे विदेश जान दे हैं जी हाँ इसे तरह तई के तासा मामला समने आया है जिसने हर्पिसे नों हिरान कर देता है दर्श ये कि जिते एक 20 साला लड़की अपनी कारदी गरीपी नो दूर करन दे लई ते बज़ुर्ग माबापत सहारा बढन दे लई विदेश जान दी है ता जो कारदी सारी गरीपी खतम हो सके पर उसनों ए नहीं पता होंगा कि कारदी गरीपी नो खतम करन दे लई उसने वलो चुक्या गया एक कतम जो है उसने लई पूरी जिन्दगी दे लई रोणा बढ़ सकता है ते नाल ही उसने जिन्दगी खत्रे दे विच भी पैस सकती जी हाँ एक लड़की जिसने उमर महस 20 साल है वजर्क माबाप दा सहारा बनन दी कोशिश करती है पर अपनी सहेली दी गल्ला दे विच आके उसने वलो जिन्दगी तबाह कर ले जान दी है दरसल ए लड़की दुबई दे विच जान दी है पर उसनों ए नहीं पता होंदा कि दुबई दे जिस शेक दे कारों काम कर रही हुंदी है और उसनों ओथे नोकराणी दी वजो बेच दिता जान दा है जी हाँ फिरोस्तपुर दे ए मामला संबने आया जितों कारोबार दी तिलास दे लए दुबई दी रायन वाली 20 साला लड़की नों एजेंट ने अगे व विदेश मौच के उसनों नोकरी दवोन दी बजाए इराख पेज के नोकराणी बना लिया गया इंसाफ दे लए लड़की नों दर दर गया ठोकरा खा रही है पुलिस थाना तलवंडी पाई नों दितनी लिखत शेकाय दे विच पीड़ता दी माता बल जिंदर कोर वासी प ते कार्दी गरीपी दे कारणों पहला विलुदी आना दी तागा फैक्टरी देविच काम कर दी सी पर लोगडाउन तो बाद उसनी नोकरी छूट गई ते उसनों लड़की दी ममता नाल मुलाकात हुन दी है जो पिछले साल दुबाई गई सी ते उसने लड़की दे नाल भी गल कीती ते उसनों एकठे पठा के समझाया कि विदेश देविच बतेरिया नोकरिया ने ते ओवी अपनी बेटी नो दबाई पेज़ दवे अपनी सहेली ममता ली गल्ला देविच आके अर्श्तिव कोर ने अपनी मापे दिनाल गल कारके 90,000 दा करजा ले लिया सहेली ममता ने उसनों एज़न्ट सोनिया दा पता दसिया जो कि अमरी सर्दी ही रैन वाली है ते पठिंडा देविच वियाई होई है एज़न्ट सोनिया ने अपने सारे कागजात पूरे करवाय है ते खुल कीवत 90,000 दसी विष्टदारा ने करज़ा जो कि अपनी ती पेश दिती पर ए नहीं पता सी अगे उसनों कार्दी गरीपी दी वजाए उसनों ही बेचिया जा रहे है माबल जिंदर कोर ने रोंजिया दसी है कि उसनी लड़की दुपैर नो फ्लाइट से शाम दुबई पहुंच गई एक राद दे विच दुबई कतर दे विच उसनों कागजात त्यार कीते गई उत्ते उसनों राख दिल लई बगदाद पेश देता गया फिर उसने चार-पंच दिन ही बेटी देनाल गलबात ना हुई फिर बाद विच बेटी ने फोन किया कि दसे कि एजंटा ने उसनों शेख देकार नोकराणी बनाके रख्या होया है अते उसनों तष्ट किता जा रहा है करीबन तीन मीने तक अर्ष्टिप कोर नो शेख वलो काम करवाया गया उसने बदले कोई रकम ना दिती गई अते बाद विच उसनों किसे हो शेख कोल काम करवाण नहीं पेश देता गया इस दे बाद लगतारी उसने नाल कुटमार भी हों दिया लड़की नो शेख देकार पोजन लई सिरफ उबले होय चोल दिते जान दे सान उसने दसे आए कि जदो उसनी लड़की अर्ष्टिप कोर ने इस मंदी एजंट सोनिय दे नाल गालबात कीती ता उनना दसे की ओ वि साउड लई लगतार ही पुलिस दे अगे ते सरकार द्यागे मंग कर एक उसनी दूपारत ले आन दे वी संजो किता जावे आते उसनू दूप दाई जिनदगी तो बाहर कटिया जावे ते लगतार ही दस दिये कि उसनी बेटी दिन आल फोन उते होई गलबात एnisा थीन लग रुपे दी शेख वलों मंगीती जारिये ताहिं उसनों वापिस बुलाया जा सकते तक दो लख रुपे उसी पैक्टरी ले वलों मंगे जारहे ने इस तरह भाई भी डास दिए कि एक लख रुपे उस दे कारदा काम करवाया सी ओ भी रकम उसनों ना मिली है काफ़ी ज़ादा हिरान करण वाला मामला है जिस दे विच जड़ी की असी गाल कही सी की गरीबी डालो जेल चंगी हुँदी है क्योंकि जेल दे विच कैदी हानो तिन्दो टैम दा खाणा देता चानदा है पर गरीबी दे विच असी देख साक़्दे है कि सानों नहीं पता हुँदा है कि खाणा मिलना भी है या नहीं मिलना लोकान इस पूरे मामले तो सब्बक लेंड दी जरूरेत है कि विदेश दे विच बेशक आसी अपने बच्चियानों पेज दी हाँ चाह पी आरच रुकाबड नमस्कार भलिण डशे अपना अउलन काम करनें जरूर संप। गुरू क्रीम खान जी निनान में एक सो पंजा तरताल एक सो पंजा